कहाँ है तेजस्वी, कहाँ है तेजस्वी और कहाँ है तेजस्वी, यही एक सवाल है जो सत्ता पक्ष के जबान से निकल रहा है। अगर आप भी उनसे किसी मुद्दे पर सवाल करेंगे तो जवाब देने के बजाय खुद आपसे सत्ता पक्ष यह सवाल कर देगा। नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं HS BIHAR। बिहार की जनता ने जिम्मेदारी nitish kumar को दी है, एनडीए सरकार को दी है, जिसमें चार दल शामिल हैं, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, वीआईपी, जेडीयू और बीजेपी। लेकिन सवाल विपक्ष से हो रहा है, विपक्ष के नेता tejashwi yadav से हो रहा है कि कहां गायब हो गए हैं tejashwi yadav. चुनाव के बाद से ही जिस तरह से और जो परिणाम आए हैं उसके बाद से ही मंत्रिमंडल का विस्तार होता है और उसके बाद सवाल सत्ता पक्ष से जब पूछा जाने लगता है कि बिहार में आपराधिक घटनाएं क्यों बढ़ने लगी, बिहार में अचानक ही डकैती, लूटपाट, किडनैपिंग और हत्याएं इतनी ज्यादा संख्या में सुशासन बाबू के राज में क्यों होने लगी, तो सवाल सत्ता पक्ष आपसे ही पूछ लेता है कि tejashwi yadav कहां हैं, क्यों गायब हो गए हैं tejashwi yadav. समझ में एक बात नहीं आती कि जिम्मेदारी बिहार की जनता ने किसको दी है, tejashwi yadav को या फिर nitish kumar को। अब हम आपको कुछ ट्वीट दिखा रहे हैं, जरा ध्यान से देखिए। यह ट्वीट सत्ता पक्ष पर बैठे नेताओं का है और वो क्या कहते हैं जरा ये भी आप सुन लीजिए। मंगल पांडे जो कि स्वास्थ्य मंत्री हैं बिहार सरकार में, वो 16 दिसंबर को एक ट्वीट करते हैं, पूछते हैं, पूछ रहा है पूरा बिहार, कहां है लालटेन वाले राजकुमार, जो देने चले 10 लाख रोजगार, कहीं खुद तो नहीं हो गए बेरोजगार। इसके अलावा मंगल पांडे फिर 18 दिसंबर यानी कि कल एक और ट्वीट करते हैं, वो पूछते हैं, माता पिता बच्चों को परीक्षा में अच्छे अंक लाने पर कहीं घुमाने का प्रलोभन देते हैं, पर दिलचस्प यह है कि कांग्रेस और राजद दोनों के राजकुमार हर परीक्षा में बार-बार फेल होने के बावजूद घूमने निकल जाते हैं और घूमने भी कहां जाते हैं किसी को कुछ पता नहीं है। इसके अलावा कुछ दिन पहले, एक दो दिन पहले बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और अब राज्यसभा सांसद sushil kumar modi भी tejashwi yadav से ही सवाल करने लगते हैं कि कहां गायब हो गए हैं tejashwi yadav. वो लिखते हैं ट्वीट कर, बिहार विधानसभा में विपक्ष के नेता tejashwi yadav प्रसाद फिर लगातार राज्य से बाहर समय बिता रहे हैं, जिससे राजद जिम्मेदार प्रतिपक्ष के संवैधानिक दायित्व का निर्वाह ठीक से नहीं कर पा रहा है। इसके अलावा वो लिखते हैं, पिछले सदन के अंतिम वर्ष में तो स्पीकर को बताए बिना 33 दिन तक गैर हाजिर थे। तीन नए कृषि कानूनों के विरुद्ध किसानों को गुमराह करने के लिए आहूत भारत बंद के समय tejashwi yadav के गायब रहने के कारण महागठबंधन नेतृत्वहीन रहा।
तो ये जो कई सवालें हैं, इसके अलावा एक और है, जो जेडीयू के एमएलसी हैं neeraj kumar, वो भी लगातार tejashwi yadav से ही सवाल कर रहे हैं कि आप कहां गायब हो गए। वो लिखते हैं, महागठबंधन को अधर में छोड़ राजद के भ्रष्टाचारी युवराज यादव तेजस्वी पूर्व की भांति पुनः लापता, कुनबा हताश, उम्मीद है नव सामंतवाद का अपना प्रतीक मचिया साथ ले गए होंगे, पर कहां, इसकी खबर तो होनी चाहिए, बिहार के आम आवाम जानना चाहते हैं। लेकिन जेडीयू के एमएलसी neeraj kumar से हमारा एक सवाल है कि आम आवाम तो यह भी जानना चाहती है कि सरकार किसकी है, tejashwi yadav की या फिर nitish kumar की। अपराध बिहार में बढ़ रहा है तो सवाल किससे किए जाएंगे, tejashwi yadav से या nitish kumar जी से? बिहार में लगातार हत्याएं बढ़ गई, इसके लिए सवाल किससे किया जाए? बिहार का स्वास्थ्य व्यवस्था लच्चर है, इसके लिए सवाल किससे किया जाएगा? बिहार में शिक्षा की स्थिति बदहाल है, इसके लिए सवाल किससे किया जाएगा? तो बिहार की जनता को, सत्ता पक्ष को भी जवाब देना चाहिए कि आखिर क्यों बिहार की यह स्थिति है और जब नया सरकार का गठन हो गया है उसके बाद क्या तरक्की के काम हो रहे हैं। विपक्ष के नेता पर सवाल करिए, लेकिन जवाब आपको भी देने होंगे कि आपने अब तक क्या किया है और आगे क्या करने वाले हैं। एक महीने से ज्यादा हो गया सरकार के गठन को और आपका मंत्रिमंडल विस्तार नहीं हो पाया। जेडीयू जो है nitish kumar जिम्मेदार मानते हैं इसके लिए बीजेपी के लिए, तो इस पर सवाल क्यों ना हो। बीजेपी के आपके ही नेता सहयोगी जो हैं वो अपराध पर सवाल खड़ा करते हैं तो आप जवाब क्यों नहीं देते हैं? और सवाल आप पूछते हैं कि tejashwi yadav कहां गायब हो गए हैं। फिलहाल tejashwi yadav रांची में हैं, जानकारी शायद उन्हें नहीं है तो मिल जाए। tejashwi yadav रांची में हैं और रांची में लालू प्रसाद यादव से चुनाव परिणाम के बाद पहली बार मुलाकात कर रहे हैं। आएंगे तो उनसे भी सवाल होगा कि आप कहां थे और क्या कर रहे थे, क्योंकि शायद ये भी सवाल जायज है कि जब भारत बंद हुआ था तो उस समय tejashwi yadav सड़कों पर क्यों नहीं थे। उस समय उस समय भी हमने सवाल किया था, लेकिन अब आपसे भी सवाल होगा कि सवाल केवल आप नेता प्रतिपक्ष से पूछिएगा या फिर आप भी जवाब दीजिएगा कि बिहार में बढ़ते अपराध के ग्राफ के लिए जिम्मेदार कौन है। शराब माफिया लगातार बिहार में पकड़े जा रहे हैं, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? तो जवाब सत्ता पक्ष को देना होगा। और tejashwi yadav आ रहे हैं तो हम उनसे भी सवाल करेंगे, लेकिन फिलहाल यह सवाल करने के बजाय काम, काम पर सत्ता पक्ष को ज्यादा ध्यान देना चाहिए कि बिहार का डेवलपमेंट कैसे हो और खासकर बिहार में अपराध कैसे रोका जाए। तो फिलहाल के खबर में इतना ही। खबरों में लगातार बने रहने के लिए हमारे चैनल hs bihar को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।